नमस्कार दोस्तों, NCERT भूगोल और पर्यावरण के प्रश्नों की महत्वपूर्ण श्रृंखला के साथ एक बार फिर से मैं उपस्थित हूँ, जो आपके आगामी होने वाले एग्जाम्स के लिए, शिक्षक भर्ती एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। इसके साथ ही जो CTET टेट या अदर स्टेट के टेट या फिर किसी अदर वनडे एग्जाम्स के लिए भी ये प्रश्न श्रृंखलाएँ काफ़ी महत्वपूर्ण होंगी। तो आइए देखते हैं आज के प्रश्न श्रृंखला का पहला प्रश्न। सौरिक ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने वाली प्रक्रिया है। तो मैं आपको जल्दी जल्दी आंसर बताते चलूँगा, आप सब भी आंसर करते चलिएगा। इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा सी, प्रकाश संश्लेषण। अगला देखिए, दृश्य प्रकाश के किस रंग में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सर्वाधिक होती है? तो इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा सी, लाल रंग के प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सर्वाधिक होती है, वहीं नीले रंग के प्रकाश में सर्वाधिक धीमी गति से होती है। तो ये दोनों भी, दोनों ही फैक्ट आपको पता होना चाहिए। अगला देखिए, सौरिक स्पेक्ट्रम की समस्त ऊर्जा के सर्वाधिक भाग का प्रतिनिधित्व करती है। तो सौरिक स्पेक्ट्रम की समस्त ऊर्जा के सर्वाधिक भाग का प्रतिनिधित्व अवरक्त किरणों के द्वारा किया जाता है। C is the right answer. अगला देखिए, कितना प्रतिशत सौरिक ऊर्जा वायुमंडल द्वारा अवशोषित हो जाती है? लगभग चौदह प्रतिशत। B is the right answer. अगला देखिए, वायुमंडलीय ऊष्मा का कितना प्रतिशत भाग पार्थिव विकिरण के रूप में प्राप्त होता है? तो लगभग तेईस प्रतिशत भाग। B is the right answer. अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व समस्त पृथ्वी में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? ये सभी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए, विशेषकर आपके शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए। पर्यावरण और भूगोल के काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाते हैं वहाँ पर। करीब पैंतीस से चालीस प्रश्न आपका इस सेक्शन से आता है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यह सेक्शन आपका अच्छे नंबर लाने के लिए ये सेक्शन काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेगा। तो इसी क्रम में ये महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला आप सबके लिए मैं लेकर आ, आया हूँ और इसी तरह से आगे भी महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला के लिए आप सभी लोग चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देंगे। साथ ही जिन लोगों ने इसके पहले की श्रृंखला ना देखी हो आप, तो आप सभी लोग प्ले लिस्ट में जा कर के वो सभी वीडियो आप प्राप्त कर सकते हैं। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व समस्त पृथ्वी में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? समस्त पृथ्वी की बात कर रहा है तो लोहा हो जाएगा आपका, C is the right answer. वही अगर भूपृष्ठ की बात की जाती है तो ऑक्सीजन। भूपृष्ठ में दूसरे नंबर पे कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है तो सिलिकॉन। ये तीनों ही फैक्ट भी आपको, ये दोनों फैक्ट भी आपको साथ ही में इसके पता होना चाहिए। भूपृष्ठ के लिए सर्वाधिक तत्व मात्रा में तत्व पाया जाता है ऑक्सीजन। वही समस्त पृथ्वी में की बात की जाए तो लोहा और उसके पश्चात एल्यूमिनियम, ये भी आप जानते रहिए। और अगर भूपृष्ठ की बात की जाती है तो सर्वाधिक मात्रा में ऑक्सीजन पाया जाता है, उसके पश्चात सिलिकॉन नामक तत्व की की प्रधानता होती है।
अगला देखिए, धरातल का कितना प्रतिशत भाग अवसादी चट्टानों से आच्छादित है? तो धरातल का लगभग तीन चौथाई भाग अवसादी चट्टानों से आच्छादित है। तो आशा करता हूँ आप सभी लोग काफ़ी एंजॉय कर रहे होंगे, ये प्रश्न काफ़ी अच्छे लग रहे होंगे आपको। अगला देखिए, अंगुल हास धारा चलती है हिंद महासागर में, A is the right answer. अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक लवणता पाई जाती है तो टर्की की वान झील, टर्की आपका एक देश है या फिर तुर्की भी बोलते हैं, तो उसके वान झील में सर्वाधिक लवणता पाई जाती है। अगर इसके बाद दूसरे नंबर पे बात की जाए तो मृत सागर में सर्वाधिक लवणता पाई जाती है। तो जहाँ पर अगर वान झील ऑप्शन में ना हो तो आप मृत सागर को सही आंसर लगाएंगे। अगला देखिए, आपको मिलाना है स्थानीय पवनों को उनके क्षेत्रों के साथ। तो फान नामक स्थानीय पवन आल्पस क्षेत्र में बहती है, सामुन नामक स्थानीय पवन कुर्दिस्तान क्षेत्र में बहती है, सेंटा एना नामक स्थानीय पवन अमेरिका के कैलिफोर्निया शहर में बहती है और जोंडा नामक कैला स्थानीय पवन दक्षिण अमेरिकी देश अर्जेंटीना में बहती है। तो ये हो गया आपका ए का टू, बी का ए का फोर, बी का टू, सी का थ्री और डी का वन। तो बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा आंसर। अगला देखिए, सूर्य का प्रभामंडल प्रकाश के अपवर्तन से उत्पन्न होता है। तो इस प्रश्न के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा पश्चात स्तरीय मेघों के हिमरवों में। अगला प्रश्न है, जिस अक्षांश पर वार्षिक तापांतर न्यूनतम होता है तो ये आपका भूमध्य रेखा है, जीरो डिग्री अक्षांश, या इसी को बोलते हैं विषुवत रेखा। तो भूमध्य रेखा पर वार्षिक तापांतर न्यूनतम होता है, तो A is the right answer. अगला देखिए, साफ मेघ रहित रातों की तुलना में मेघाच्छन्न रातें अपेक्षाकृत गर्म होती हैं क्योंकि बादल पृथ्वी से छोड़ी गई उष्मा को परावर्तित कर देते हैं, इस वजह से पृथ्वी ठंडी नहीं होने पाती है और वातावरण गर्म रहता है, बना रहता है। अगला देखिए, महासागरों में पाए जाने वाले प्रवाल भित्तियों के विरंजन का कारण है। तो महासागरों में पाए जाने वाले प्रवाल एक प्रकार के कैल्शियम कार्बोनेट के खोल में पाए जाने वाला जीव होता है। महासागरों का तापमान बढ़ने की वजह से ये प्रवाल नष्ट होते जा रहे हैं, तो इनके विरंजन का प्रमुख कारण है ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से समुद्र का तापमान निरंतर बढ़ता जा रहा है। अगला देखिए, क्वार्टजाइट कायांतरित होता है। तो क्वार्टजाइट नामक कायांतरित शैल बलुआ पत्थरों से प्राप्त होती है। तो बलुआ पत्थरों के कायांतरण से क्वार्टजाइट प्राप्त होती है। ये रहा आपका आज की श्रृंखला के महत्वपूर्ण प्रश्न। अगले प्रश्नों की श्रृंखला में कुछ अधिक प्रश्न या तीस या पचास तक प्रश्नों की श्रृंखला को शामिल करने की कोशिश करूंगा। तो जितने भी नए व्यूवर्स हैं आप सभी लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।